Hello everyone, मैं EKTA SINGH अपने YouTube channel KAMLAAPATI CLASSES में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं b.ed 2nd year के पेपर सेकंड के एग्ज़ाम 2020 के शॉर्ट क्वेश्चंस का आंसर्स लेकर के आई हूँ, ठीक है, जिसमें कि एक एक पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहें, मैं अच्छे से डिस्कस करने वाली हूँ, बताने वाली हूँ आंसर्स में कौन-कौन से पॉइंट्स मेन है, कब हमें क्या पॉइंट डालना है, कैसे उसको लिखना है, मैं सारी चीज़ें मेंशन करने वाली हूँ, ठीक है। तो आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहें और हाँ, कमेंट करके मुझे फीडबैक देना ना भूलिए। मैं हर वीडियो में यही बोल रही हूँ, फिर भी मुझे उतना फीडबैक मिल नहीं रहा है, पता नहीं ऐसा क्यों। तो आप प्लीज़ मुझे बताएं, अगर मैं, मैंने बोला ना कोई कमी हो तो प्लीज़ बताइए। आप जब तक आपका फीडबैक मुझे मिलेगा नहीं, मैं उसे इम्प्रूव कैसे कर पाऊँगी, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दे करके ज़रूर जाइए। मेरा वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइए। और हाँ, पीडीएफ नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। अगर आप मेरे से कांटेक्ट करना चाहते हैं, कोई क्यूरी है आपको, तो मेरा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं। तो आज के पेपर सेकंड के सीरीज़ 4 वीडियो में मैं लेकर के आई हूँ क्वेश्चन नंबर जी और क्वेश्चन नंबर एच, ठीक है। दोनों का ही आंसर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। जी नंबर क्वेश्चन है हमारा, मापन एवं मूल्यांकन में अंतर कीजिए, differentiate between measurement and evaluation, ठीक है। मेजरमेंट है, मैं ये आपको शायद पिछले वीडियो में बता भी चुकी हूँ सीरीज़ 3 में, पर कोई नहीं, एक बार और इसे रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। मापन, एम एस स्टीवेंस के अनुसार मापन किसी निश्चित नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया होती है, ठीक है। मूल्यांकन इवैल्यूएशन क्या होता है, गुड्स के अनुसार। देखिए, हम जब डिफिनेशन किसी साइंटिस्ट के अनुसार करके देते हैं, ठीक है, तो मार्क्स और अच्छे मिलने के चांसेस होते हैं, ठीक है, मार्क्स और बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो मूल्यांकन की डिफिनीशन है गुड्स के अनुसार और मापन की डिफिनीशन है एम एस स्टीवेंस के अनुसार, ठीक है। गुड्स के अनुसार मूल्यांकन की डिफिनीशन है, मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे सही ढंग से किसी वस्तु का मापन किया जा सकता है, ठीक है। मैंने पहले डिफिनीशन दे के दोनों का इंट्रो दे दिया। अब बात करते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या है, जो कि मेन हमारा क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोनों को सबसे पहले हम बीच में हेडिंग डालेंगे, difference between measurement and evaluation. आप चाहे तो इसे हिंदी में भी डाल सकते हैं, अदरवाइज नो प्रॉब्लम, ठीक है। फिर आप इसे बीच में से डिवाइड करते हुए एक साइड मूल्यांकन इवैल्यूएशन और एक साइड मापन मेजरमेंट लिख करके स्टार्ट करेंगे।
ठीक है, फर्स्ट पॉइंट है हमारा मूल्यांकन में इसका क्षेत्र व्यापक है, व्यापक यानी काफ़ी ब्रॉड है, ठीक है। और मापन में क्या होता है कि इसका क्षेत्र, इसका एरिया जो है काफ़ी लिमिटेड है, सीमित है। मापन व्यवहार के कुछ ही आयामों को प्रतीक प्रदान करता है। सेकंड नंबर है मूल्यांकन में इसका एक सतत एवं निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। मापन में क्या है, यह सतत प्रक्रिया नहीं है बल्कि यह यह मूल्यांकन प्रक्रिया का एक अंग है, ये एक पार्ट है मूल्यांकन का, मापन, ठीक है। थर्ड पॉइंट है इसमें यानी कि मूल्यांकन में, सॉरी मापन में, नहीं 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 हाँ मूल्यांकन ही है, सॉरी मुझसे मिस्टेक हो गई, ठीक है। इसमें मापन द्वारा प्रदत्त आंकड़ों का विश्लेषण, व्याख्या व अर्थापन किया जाता है। मापन में है थर्ड पॉइंट, इसमें परिमाणात्मक निर्णय, परिमाणात्मक यानी कि परिमाण जो होता है, ठीक है, निर्णय लिए जाते हैं, यह केवल संख्यात्मक होता है, ठीक है। फोर्थ नंबर है इसके द्वारा निदानात्मक तथा उपचारात्मक शिक्षण संभव है, यानी कि मूल्यांकन के द्वारा। अब मापन में देखते हैं, इसके द्वारा निदानात्मक उपचारात्मक शिक्षण संभव नहीं है। फिफ्थ पॉइंट, मूल्यांकन में यह अपने आप में एक साध्य है, ठीक है। और मापन में क्या है, यह एक साधन है, अपने आप में साध्य नहीं है। सिक्स्थ पॉइंट, मूल्यांकन में इसका कार्य साक्ष्यों के विश्लेषण से निष्कर्ष निकालना होता है, लेकिन मापन में क्या है, इसका कार्य साक्ष्यों का एकत्रीकरण है, ठीक है। सेवेंथ पॉइंट है मूल्यांकन में यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और मापन में क्या है, यह निश्चित होने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, एच नंबर, और हमारा फर्स्ट नंबर का लास्ट क्वेश्चन है ये एग्जाम 2020 का, पेपर सेकंड का ये क्वेश्चन था। सहसंबंध की उपयोगिता का वर्णन कीजिए, describe the utility of correlation. सहसंबंध की उपयोगिता सांख्यिकीय विश्लेषण में सहसंबंध के सिद्धांत और तकनीक का महत्वपूर्ण स्थान है। सहसंबंध के मूल तत्वों का प्रतिपादन सर्वप्रथम फ्रांस के खगोल शास्त्री ब्रोवेश ने किया था, लेकिन बिंदु रेखीय रूप में सहसंबंध तकनीक का अन्वेषण सर फ्रांसिस गाल्टन द्वारा किया गया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है सर फ्रांसिस गाल्टन और कार्ल पियर्सन द्वारा सहसंबंध की तकनीक के आधार पर प्राणी शास्त्र और जनन विद्या की अनेक समस्याओं का वैज्ञानिक विश्लेषण किया गया है।
नेक्स्ट हेडिंग है इसमें हमारी अधिक निर्भर योग्य भविष्यवाणियाँ, मोर रिलायबल फोरकास्टिंग। ठीक है, भविष्यवाणी या व्यावसायिक पूर्वानुमान समस्त प्रकार के कार्यकलापों का एक महत्वपूर्ण पहलू है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है टिपेट के अनुसार सहसंबंध का प्रभाव हमारी भविष्यवाणी की अनिश्चितता को विस्तार को कम करता है। ठीक है, फिर से मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। सहसंबंध का प्रभाव हमारी भविष्यवाणी की अनिश्चितता के विस्तार को कम करता है। देखिए, मैं यहाँ ज़्यादा डिटेल करके एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि अब भी एक टीचर हैं, सारे ही वो वर्ड्स इजी हैं, सारे ही सेंटेंसेस इजी हैं, आपको इजीली समझ में पढ़ करके आ सकता है। इसलिए मैं आपको सिर्फ रीड करके बता रही हूँ कि क्या-क्या मेन पॉइंट्स हमारे हैं क्वेश्चन के आंसर में और क्या-क्या वो हमें लिखने हैं और किस तरीके से लिखने हैं जिससे हमारी मार्किंग अच्छी हो सके। ठीक है, नेक्स्ट है हेडिंग आर्थिक व्यवहारों का अध्ययन, स्टडी ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। सहसंबंध से आर्थिक व्यवहारों के अध्ययन और विश्लेषण में सहायता मिलती है, जैसे मूल्य परिवर्तन का, मांग परिवर्तन पर, मुद्रा की मात्रा में परिवर्तन आदि। ठीक है, नेक्स्ट आ जाती है हेडिंग थर्ड नंबर, एक चर मूल्य के आधार पर दूसरे चर मूल्य का अनुमान। प्रतीप गमन तथा विचरण अनुपात की धारणाएं सहसंबंध पर आधारित हैं। ठीक है, फोर्थ नंबर है हमारा और लास्ट पॉइंट है हमारा इस आंसर का, शोध कार्यों में उपयोगी, यूजफुल इन रिसर्च। सहसंबंध तकनीक आर्थिक शोध कार्यों में विश्लेषण करने, निष्कर्ष निकालने और सिद्धांतों को तैयार करने में भी अत्यंत उपयोगी सिद्ध होती है। ठीक है, तो आज का वीडियो, आज के आंसर्स बस यहीं तक। आपको मेरे नोट्स कैसे लगे, मैंने इजी मेथड में सारे नोट्स बनाए हैं। ठीक है, ये आपके लिए कितने यूज़फुल हैं और इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, मुझे सारा फीडबैक दीजिए। मेरा वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करिए, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक छोड़ के ज़रूर जाइए प्लीज़, मैं बार-बार वही बात कर रही हूँ। ठीक है, मुझे फीडबैक आपका चाहिए, वरना मैं कैसे समझूंगी कि मेरे जो वीडियोज़ हैं, जो मैं कंटेंट आप तक ले करके आ रही हूँ वो कैसे हैं। ठीक है, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया उसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चंस के आंसर्स के साथ में। Thank you.